जय हिन दोस्तों, एक्स सर्विस्मेंट, फैमली पेंस नर्स और डिफेंस पेंस नर्स के लिए बता दें, बहुत ही अच्छी खबर है, OROP 2 की घोशना हो चुकी है और PM मोदी की इसकी मंचूरी दे दी गई है, लेकिन OROP टेवल रैंक वाइस क्या-क्या रहेगी, कितना एरि कब तक मिल जाएगा, इसकी भी जानकारी मिलेगी, और बता दे कि क्यों देना पड़ा, वन रैंक वन पेंसन की घोशना करनी पड़ी, PM मोदी को इसके बारे में बताएंगे, सबसे पहले तो मैं ये बता दू, कि वन रैंक वन पेंसन में जो अपना अठारा महिने का एरियर बकाया था, उसका भी इसमें एड कर दिया जाएगा, यानि कि आपका वरोपी तो मिलेगा ही, साथ में अठारा महिने का जो डिये डियर था वह भी 9% के हिसाब से जारी किया जाएगा, यानि कि आपको 9% पर मंत के हिसाब से 18 महीने का DADR दिया जाएगा तो पूरी खबर इसमें देखेंगे रैंक वाइस अभी आपने जो एरियर टेवल देखी थी अब नई एरियर टेवल जारी हुई है इसमें सबसे पहले जानेंगे कि एरियर टेवल के हिसाब से कितना आपका एरियर बनेगा उ उसके बाद से ये मैंने एक वीडियो बनाया था इस वीडियो को काफी सेयर किया और बता दे कि कम से कम तीन लाख लोगों ने इसको सेयर किया इसके बाद ये एक ब्रिगेडियर साब थे जिन्हों ने दिल्ली हेड़कॉर्टर में बिजेपी कार्याले में भी लेटर को दि ये ब्रिगेडियर थे ब्रिगेडियर N.K. धवन जो की रिटायर थे और इन्हों ने भी कहा कि आपकी YouTube पोस्ट देखी और सुनी थेंक यू उसमें इन्हों ने कहा कि जो जन सत्ता का जो आपने वीडियो बनाया है इसका मैंने दिल्ली हेड़कॉर्टर में भेज़ दिया है BJP के दिल्ली हेड़कॉर्टर में एक सर्विस्मेन की नाराजगी की बज़े है उनका हारना हिमाचल प्रदेश तो ये वीडियो जब ज्यादा ज्यादा सेयर हुगा उसके बाद एक तो ये रीजन है दूसरा रीजन है कि जो सुप्रीम कोट में तीन महिने का एक्स्टेंश पेंशन तो देगा ही नहीं साथ में बहुत जादा फजीयत होने वाली है इसके बाद पीम मोदी ने इसकी गोशना की वन रैंक वन लागू करने की और कल राजनाज सिंग ने इसकी कैबिनेट यानि की प्राइम मिनिस्टर की मंजूरी की भी गोशना कर दी और उन्होंने ट किया जाएगा आपके एकाउंट में कब आएगा उसको मैं बताऊँगा उससे पहले बतादे कि जो इन्होंने एरियर टेबल जारी की थी रच्छा मंत्री ने इसमें बतादे 25 लाग एक सर्विसमेन और फैमली पेंसनर्स को फायदा होने वाला है 25 लाग फैमली पेंसनर्स इसमें जो एरियर टेबल जारी की गई थी इसमें बतादे कि सिपाही का दिया था नायक का दिया था लेकिन सर्विसवाइज नहीं दिया था हवलदार का दिया था नायप सुवेदार का दिया था इसमें सुवेदार का नहीं दिया था अब नई टेबल के हिसाब से बताता ह और ACP के हिसाब से भी कितनी पेंसन बनेगी, एरियर भी कितना बनेगा, जैसे कि सिपाही की है, जो 2016 में 17,699 रुपए बन रही थी, बेसिक, अब 2019 में उनकी 19,726 रुपए हो जाएगी, जो केवल सिपाही है, इसके बाद OROP रिवीजन के बाद उनकी 20,394 यानि कि 2019 में उनकी थी, 19,726 लेकिन जैसे रिवीजन हुआ, 20,394 हो गया, इसमें DA के साथ जो मिलेगा, एरियर वो 87,000 प्लस मिलेगा, यानि कि 87,000 मिलेगा, इसके बाद डियरनेस एलाउंस का भी, जो वह है, उसका भी 9% की हिसाब से मिलेगा, वो भी मैं आगे दिखाऊंगा, इसके बाद बत बेसिक हो जाएगी, 21,998 रुपे कर दी जाएगी, 2019 में बेसिक, उसके हिसाब से उनकी जो सेलरी बनेगी, 94,300 रुपे बेसिक, इनका बन जाएगा, एरियर, 94,300 इनको एरियर मिलेगा, जुलाई 2022 तक का, इसके बाद का एरियर आपको बाद में हर महिने एड होता रहेगा, लेकिन ये जुलाई का, एरियर आपको जुलाई 2022 तक का दिया जाएगा, ACP अवलदार का, नायक का है, जो बेसिक हो जाएगा, 21,930 रुपे, और 1,14,000 रुपे आपको एरियर मिलेगा, नायक को, अभी कई लोग कमेंट करते हैं, कि सर सिपाही, जो है, ACP अवलदार, उसको 21,998 में मिलता है, और जबकि जो नायक है, उसको 21,930 मिलता, क्यों इतना कम अंतर क्यों है, उसका रीजन ये है, ये ले रहा है, सिपाही जरूर है, लेकिन ACP ले रहा है, अवलदार, और ये केवल नायक की ले रहा है, इसलिए इसमें कुछ रुपे का अंतर आया है, तो आ लेकिन जो ACP 16 साल में हवलदार रिटायर होके जाएगा, यानि कि 16 साल सर्विस करके प्रमेजर रिटायर होके जाएगे, उनको 46,000 रुपे एरियर मिलेगा, 22,024 उनकी सेल जो बेसिक बनेगी, 22,024 बनेगी, इसके बद ACP नायब सुवेदार का आप देख सकते हैं, ACP नाय 220 रुपे बेसिक हो जाएगी, यानि कि आपको वारोपी रिवीजन के बाद बेसिक बढ़ने वाली है, लगवग 1000 रुपे का इजाफा होने वाला है, इसके बाद जो बेस एरियर मिलेगा, 99,390 रुपे मिलेगा, नायब सुवेदार का आप देख सकते हैं, 27,597 रुपे है, बेसिक नायब सुवेदार का, इसके बाद 1,08,000 रुपे इनका एरियर मिलेगा, इसके बाद सुवेदार का आप देख सकते हैं, 35,000 रुपे, 35,400 रुपे बेसिक हो जाएगा, और 1,55,000 रुपे सुवेदार को, यानि कि एरियर आएगा, एरियर उनके एक खाते में आएगा अब कई लोग कमेंट करते हैं सर्फ हॉन्री रैंक का जो हॉन्री नैफ सुवेदार अगर हो गये हैं यानि कि शुवेदार में भी हॉन्री रैंक के हो गये हैं रिविजन के बाद और 1,75,000 रुपए उनको एरियर मिलेगा इसके बाद हॉनरी लेटिनेंट की 42,400 रुपए बेसिक हो जाएगी और 1,80,000 रुपए उनको एरियर मिलेगा हॉनरी कैप्टन के लिए 43,600 रुपए उनकी बेसिक हो जाएगी रिविजन पर और 1,83,120 रुपए उ और देख सकते हैं 3,50,000 मिलेगा एरियर और लेटिन करनल को ₹-4,00,000 की यह पास इसके बाद करनल को भी 4,42,000 के आसपास इसके बाद और भी देख सकते हैं आप इसमें दीया हुए है इनके सब के दिये हुए हैं तो officer को कम से कम 3 से 4 लाग का area मिलेगा, बाकि JCO और जवान को 1 से 2 लाग के बीच का area मिलेगा, ये थी जानकारी, और इसका credit कब होगा, बता दें कि credit या तो आपको अगले महिने किया जाएगा, उसमें नहीं तो आपको ये budget सत्र में credit किया जाएगा, क्योंकि budget सत्र में इसका fund जारी किया जा सकता है, अभी इसकी कोई गोशना नहीं की गई है कि कब आपको area credit किया जाएगा, लेकिन बता दें कि अगर अभी नहीं हुआ एक महिने के बाद, तो आपको budget सत्र में फरवरी budget सत्र में आपको इसका area का fund जारी किया जाएगा, उसके बाद आपको credit किया साथ में दिया जाएगा कि या अलग-अलग दिया जाएगा, तो अभी आप इसको देख सकते हैं कि यह जब अलग दिया जाएगा या साथ में इसके लिए fund जब जारी किया जाएगा, तभी इसकी जानकारे मिल सकती, इस वीडियो में इतना ही, वीडियो अच्छा लगा लाइक करें चैनल सबसाइब जरूर करके रखें जिससे की लेटस्ट नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम मिलते रहे थैंक्यू जैहन